नमस्कार, स्वागत है आपका Bansal News की खास पेशकश आयुष्मान में। मैं हूं दीपक मिश्रा। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है और इसी कड़ी में आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं शैल्बी हॉस्पिटल इंदौर से डॉक्टर विनय तंतुवाय। डॉक्टर विनय, आपका बहुत स्वागत है और चर्चा की शुरुआत करूं उसके पहले मैं दर्शकों को बता देता हूं कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर लगातार शैल्बी हॉस्पिटल के टेलीफोन नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं। प्रोग्राम खत्म होने के बाद आप पर्सनली डॉक्टर को कॉल करके उनसे बातचीत कर सकते हैं। डॉक्टर विनय, सबसे पहले आपसे मेरा यही प्रश्न यह रहेगा, कितने वर्षों से आप बतौर एंडोस्कोपिक सर्जन अपनी सेवाएं दे रहे हैं, कितने वर्षों से, और एंडोस्कोपिक को प्राय फर्स्ट टर्म में हम कैसे डिफाइन करेंगे, क्या है ये?
हाँ, धन्यवाद दीपक जी, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। मैं पिछले 16 साल से आर्थ्रोस्कोपी सर्जरीज कर रहा हूँ। आर्थ्रोस्कोपी सर्जरीज घुटने के या कंधे के या किसी दूसरे जॉइंट के दूरबीन पद्धति के ऑपरेशन होते हैं।
जी जी, आप आप अपनी बात पूरी रखिए, मुझे आवाज़ मिल रही है आपकी।
जी दीपक जी।
जी, आप 16 वर्षों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं और ऑर्थोस्कोपी को हम फर्स्ट टर्म में कैसे डिफाइन करेंगे?
जी हाँ, तो मैं कह रहा था कि मैं हाँ, मैं पिछले 16 सालों से आर्थ्रोस्कोपी सर्जरी कर रहा हूँ और आर्थ्रोस्कोपी को यदि आप परिभाषित करना चाहते हैं तो घुटने या या कंधे या किसी अन्य जॉइंट की अंदर दूरबीन पद्धति से कैमरे को अंदर डाल के उसके अंदर की इमेजेस देखना और रियल टाइम में उस उससे बीमारी को आइडेंटिफाई करके उसको ट्रीट करने को आर्थ्रोस्कोपी कहते हैं। इस आर्थ्रोस्कोपी पद्धति में फोर मिलीमीटर का एक छोटा सा दूरबीन या फिर आर्थ्रोस्कोप कहना चाहिए जॉइंट के अंदर इंसर्ट किया जाता है और उसके ज़रिए जॉइंट के अंदर की सारी पिक्चर्स हमको कैमरा स्क्रीन पर बाहर दिखती हैं।
जी, हम ये देख रहे हैं डॉक्टर विनय, पिछले कुछ वर्षों से ऑर्थोस्कोपी सर्जरी काफ़ी बढ़ गई है, काफ़ी लोग आते हैं जो ऑर्थोस्कोपी सर्जरी कराते हैं। ऑर्थोस्कोपी सर्जरी का उद्देश्य क्या है? जो लोग सर्जरी करा लेते हैं उसके बाद उन्हें किस तरह का रिलीफ या कैसी राहत मिलती है, इसका उद्देश्य क्या है?
आ, पिछले कई सालों कुछ कुछ सालों में हम देख रहे हैं कि आर्थ्रोस्कोपी काफ़ी बढ़ गई है। इसका मुख्य कारण अवेयरनेस है। प्रॉब्लम्स जो हैं वो उनके बारे में लोग अब अवेयर हो गए हैं कि घुटने के अंदर, कंधे के अंदर यदि कुछ लिगामेंट में टूट फूट है, कार्टिलेज में कुछ इंजरी है या मेनिस्कस वगैरह में कुछ प्रॉब्लम है, तो इन प्रॉब्लम के बारे में लोग उनको ठीक करने के प्रति जागरूक हो गए हैं। पहले इन प्रॉब्लम के साथ लोगों को या तो रहना पड़ता था या फिर वो एडजस्ट करके अपनी लाइफस्टाइल को कंप्रोमाइज़ करके चलते थे। आज वो कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं, हम उनको ऐसी सुविधाएं दे रहे हैं ताकि वो हंड्रेड परसेंट नॉर्मल हो सकते हैं। इसीलिए आर्थ्रोस्कोपी का रोल काफ़ी बढ़ गया है आजकल चिकित्सा विषय विशेषता में।
ख़ास तौर पर लिगामेंट की चोटों को जो कि पहले स्पोर्ट्स में ही होती थी, आजकल रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स में भी काफ़ी होने लग गई हैं। टू व्हीलर से जो स्किड होते हैं, आजकल बहुत से लोग उनके घुटने के अंदर स्वेलिंग आ जाती है, मोच आ जाती है, जिसमें कुछ लिगामेंट या गादी को फट जाती है। उस चीज़ को हम आर्थ्रोस्कोपी से ठीक कर पाते हैं और इस ये जानकारी अब लोगों के पास है, इसीलिए वो अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग आर्थ्रोस्कोपी कराने के लिए तैयार हो जाते हैं।
डॉक्टर विनय, इसकी नौबत क्यों आती? क्या आज की आधुनिक लाइफस्टाइल को आप जिम्मेदार मानते हैं? क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ हमारे पिछली तीन चार पीढ़ी के अगर पहले के हम जनरेशन को देखें तो वो काफ़ी मेहनती पीढ़ी थी। उनकी खान पान को हम देखें तो काफ़ी अच्छा खान पान था, काफ़ी मेहनत करते थे। और अब सो कॉल्ड जो हम कॉर्पोरेट ऑफिस में काम करते हैं, नाइन टू फाइव जॉब होती है, सामने कंप्यूटर होता है और हम मशीनों की तरह लगे हुए हैं, काम में व्यस्त हैं। क्या ये एक बड़ा फैक्टर आप मानते हैं, कारण मानते हैं आप कि मेहनत अब कम हो गई है लेकिन मेंटल मेहनत हमारी ज़्यादा हो रही है?
हाँ, बिल्कुल, मेहनत तो आज की पीढ़ी भी बहुत कर रही है, इसमें कोई शक नहीं, पर शारीरिक रूप से कम होके अब मैं मेंटल रूप से ज़्यादा मेहनत होती है।
जी। हम्म।
पर क्या है कि एक्सरसाइज और को हम ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पा रहे हैं आज की बिजी लाइफस्टाइल में।
हम्म।
तो हमारे लिगामेंट्स को, कार्टिलेज को, मसल्स को हेल्दी रखने के लिए हम उतने जागरूक नहीं हैं। इसलिए जब भी कभी एबनॉर्मल प्रेशर पड़ता है, कुछ ऐसी सिचुएशन आती है जब जॉइंट पे एक्स्ट्रा स्ट्रेस आता है, तो जॉइंट के लिगामेंट्स, सॉफ्ट टिश्यू वो सरेंडर कर देते हैं, वो टूट फूट जाते हैं और उनको फिर आ, किसी न किसी इलाज की ज़रूरत पड़ती है।
ये बिल्कुल जी,
तो बहुत सी इंजरीज ऐसी होती हैं जो कि बिना ऑपरेशन के भी ठीक होती हैं, पर जो कुछ हाँ हाँ कुछ क्रूशियल लिगामेंट्स होते हैं जो इम्पोर्टेंट होते हैं, जिनके बिना जी जी
ये इंपॉर्टेंट बात आपने कही है डॉक्टर विनय। आज के जनरेशन में जो वर्किंग वर्किंग एम्प्लॉयज़ हैं वो मेहनत तो कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं योगा की जब बात होती है, जिमिंग की बात होती है, थोड़ा बचती है, इससे हिचकिचाती है। डॉक्टर विनय, ये भी बताइए आर्थोस्कोपी सर्जरी आखिर कैसे की जाती है, इसकी प्रोसीजर क्या रहती है, पद्धति क्या रहती है?
हम्म हम्म। आर्थ्रोस्कोपी सर्जरी में हम पहले एक बार जब ओपीडी में पेशेंट दिखाने आता है, अपनी प्रॉब्लम को हमारे पास लेके आता है, तो हम उसको डिटेल में स्टडी करते हैं, उनसे पूरी हिस्ट्री प्रॉपर लेते हैं, कुछ इन्वेस्टिगेशंस की यदि हमें ज़रूरत है तो वो कराते हैं, क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं, एंड then we decide कि अब इनको क्या डायग्नोसिस है और डायग्नोसिस के बाद पेशेंट की एक्सपेक्टेशन क्या है कि उनको क्या क्या उनका प्रोफेशन है, क्या वो खिलाड़ी है या वो एक सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, उस हिसाब से हम सर्जरी प्लान करते हैं कि हमको इनको क्या आउटकम देना है। और जब वो डिसाइड हो जाता है, पेशेंट रेडी होता है कि हाँ डॉक्टर साहब अपन ऑपरेशन कर लेते हैं, तो ऑपरेशन से एक दिन पहले उनके सारे इन्वेस्टिगेशंस हो जाते हैं, एक उनका एडमिशन हम सेम डे करके उसी दिन सर्जरी प्लान करते हैं। और ये ऑपरेशन यूजुअली रीजनल एनेस्थीसिया या लोकल एनेस्थीसिया में भी हो जाते हैं। और रीजनल एनेस्थीसिया प्रेफर किया जाता है क्योंकि जैसे पैर का ऑपरेशन है तो पूरा पैर कम से कम ऑपरेशन के बाद तीन चार घंटे और पेन फ्री रहे, वो हमारा एम रहता है।
हम्म।
और ऑपरेशन यूजुअली जो ऑपरेशन है वो एक घंटे के आसपास में सारे हो जाते हैं। एक दिन के स्टे के बाद पेशेंट को नेक्स्ट डे डिस्चार्ज किया कर दिया जाता है और पेशेंट वापस से उसकी लाइफस्टाइल, रूटीन लाइफस्टाइल है, जो एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग है, वो नेक्स्ट डे से रिज्यूम कर सकता है।
डॉक्टर विनय, मैं चाहूँगा दर्शकों को आप ये भी बताएं, क्योंकि आप इंदौर के शैल्बी हॉस्पिटल में लंबे वक्त से सेवाएं दे रहे हैं, कितना वक्त लगता है इस पूरी सर्जरी में, कितना वक्त लगता है, बैक टू वर्क एम्प्लॉय कब जा सकता है और आपसे संपर्क कैसे कर सकता है?
हाँ, <clears throat> सर्जरी में नॉर्मली यदि देखा जाए तो एक घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स या मल्टी लिगामेंट इंजरी है या कुछ कार्टिलेज प्रोसीजर भी ऐड ऑन करना है तो एक या दो घंटे लग सकते हैं।
हम्म।
और हॉस्पिटल में स्टे भी एक से दो दिन का ही रहता है, इससे ज़्यादा स्टे की जरूरत नहीं होती, क्योंकि आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी से होती है तो इसमें कोई बड़ा चीरा नहीं आता, ज़्यादा टाँके नहीं लगते, ज़्यादा पेन नहीं होता, रिकवरी फास्ट होती है।
हम्म।
और फुल रिकवरी की यदि आप बात करें तो ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड करती है। नॉर्मली यदि हम सेडेंट्री लाइफस्टाइल, जैसे मैं डॉक्टर हूँ, आप एंकर हैं और हमको ऑफिस जाना है, तो हम ये दो हफ्ते के अंदर ही रिज्यूम कर सकते हैं ये काम। पर यदि कोई खिलाड़ी है तो उसको रफली सिक्स मंथ लगते हैं फील्ड पर वापस आने के लिए। तो एक्टिव एक्टिव लाइफस्टाइल यदि है ज़्यादा, उसको अपने लिम्ब पे डिपेंडेंट रहना पड़ता है, तो वहाँ पे आपको छः हफ्ते से लेके तीन महीने तक का रेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, बट फुल रिकवरी सिक्स मंथ में पॉसिबल है।
हम्म।
ऐसे ही यदि कोई सेडेंट्री लाइफस्टाइल वाला इंसान है तो वो एक हफ्ते से दो हफ्ते के बीच में उनका काम वापस से रिज्यूम कर सकते हैं।
ओके, यानी दो हफ्ते का वक्त एक नॉर्मली लगता है इस पूरी सर्जरी में। डॉक्टर विनय, किस एज ग्रुप के लोग ज़्यादातर आपके पास आते हैं जो सबसे ज़्यादा आर्थोस्कोपी सर्जरी कराते हैं, और ये एसीएल आर्थोस्कोपी सर्जरी क्या है, ये कुछ भिन्न होती है या कुछ वैसी ही होती है?
एज ग्रुप यदि आप बात तो नी के जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो ज़्यादातर यंग लोगों में मैंने देखे हैं, क्योंकि वो खिलाड़ी लोग रहते हैं या फिर वो टू व्हीलर चलाने वाले इंडिविजुअल्स हैं, तो younger population is more affected for knee injuries, knee problems. Shoulder में डिसलोकेशन वाली प्रॉब्लम भी यंगर पीपल में ज़्यादा होती है, जबकि रोटेटर कफ जो कि जो मांसपेशियां हैं जिससे हमारे कंधे का मूवमेंट होता है, वो प्रॉब्लम यूजुअली ओल्ड एज में ज़्यादा मिलती है। और जो आर्थ्रोस्कोपिक एसीएल सर्जरी की बात आपने की है तो ACL ligament one of the most important ligament है नी जॉइंट की स्टेबिलिटी के लिए, और वहीं यही लिगामेंट सबसे ज़्यादा सफ़र करता है जब कभी कोई इंजरी या कोई अबनॉर्मल फोर्स नी जॉइंट पे पड़ता है।
हम्म।
तो एसीएल लिगामेंट को हम आर्थ्रोस्कोपी की तरह आर्थ्रोस्कोपी से कम्प्लीटली वापस एनाटॉमिकल रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, ताकि जो भी इंडिविजुअल है, जो पेशेंट है जिसका लिगामेंट टूटा है, वो हंड्रेड परसेंट रिकवरी वापस कर सके और प्री इंजरी स्टेटस को अचीव कर सके।
चलिए, मैं समझता हूँ बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपने कम वक्त में दी है डॉक्टर विनय, और मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत सारी जानकारी जो शायद हमारे दर्शकों के मनो दिलो दिमाग में रहती है वो उन्हें आपने हल करने का काम किया है। बहुत सारी जानकारी देने के लिए और हमें वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर विनय हमारे साथ जुड़े, जो कि ऑर्थोस्कोपिक सर्जन हैं, पिछले 16 सालों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। फिलहाल इंदौर के शैल्बी हॉस्पिटल में वो अपनी सेवाएं दे रहे हैं और उन्होंने बहुत अच्छे से बताया आर्थोस्कोपी सर्जरी का उद्देश्य क्या है, इसमें क्या जटिलताएं होती हैं, ये कितनी लंबी चलती हैं, आखिर क्यों की जाती है, इसकी नौबत क्यों आती है और एसीएल ऑर्थोस्कोपिक सर्जरी के दौरान क्या प्रक्रिया रहती है, इसका उपला जो उपचार है वो कितना कारगर है, कितना वक्त लगता है। जैसा कि उन्होंने बताया कि दो हफ्ते अमूमन हम कह सकते हैं एक नॉर्मल इंसान के लिए, लेकिन अगर कोई खिलाड़ी है तो उसे ज़रूर थोड़ा लंबा रेस्ट लेने की ज़रूरत होती है, वो पीरियड छः महीने का भी हो सकता है। डॉक्टर विनय तंतुवाय से हमने अभी अभी बात की और चलिए अब इसी कड़ी, आयुष्मान की इसी कड़ी में हम रुख करते हैं अगले डॉक्टर की ओर। हमारे साथ डॉक्टर प्रसाद पाटगांवकर जी जुड़ गए हैं। डॉक्टर प्रसाद, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते।
नमस्ते डॉक्टर प्रसाद, कितने वक्त से आप अपनी सेवाएं दे रहे हैं चिकित्सक के, एक बतौर चिकित्सक के तौर पे चिकित्सा के इस क्षेत्र में, और स्पाइन सर्जरी को सर्जरी को आप कैसे डिफाइन करेंगे, क्या इसके मायने हैं, कौन-कौन सी सामान्य शिकायतें मरीज आपके सामने लेकर आते हैं?
देखिए, मैं इंदौर में पिछले 11 साल से स्पाइन सर्जरी में हूँ। पहले मुंबई में काफ़ी सारे अस्पतालों में काम किया।
हम्म।
अब आपके अगर इस प्रश्न पे आए कि हमारे पास as a spine surgeon maximum patient जो आते हैं वो कमर दर्द, गर्दन दर्द, स्लिप डिस्क और साइटिका जैसी प्रॉब्लम्स को लेके आते हैं।
हम्म। जी, और हम अगर एज ग्रुप की बात करें तो इससे पहले मेरी डॉक्टर विनय से बात हो रही थी, उनका ये कहना था कि यंग जनरेशन भी काफ़ी आते हैं, स्पोर्ट्स के जो फील्ड के लोग होते हैं वो भी काफ़ी आते हैं। स्पाइन सर्जरी की जब हम बात करते हैं तो कौन से नॉर्मल एज ग्रुप के लोग ज़्यादातर आपके पास शिकायत लेकर आते हैं?
देखिए, सबसे कॉमनली 25 टू 40 इयर्स का एज ग्रुप है जो हमारे पास अक्सर बहुत कॉमनली कमर दर्द और पैर दर्द, जो आज की तारीख में अपनी सोसाइटी का सबसे ज़्यादा एक्टिव एज ग्रुप है।
जी, इसका बेसिक कारण क्या होता है डॉक्टर प्रसाद? क्योंकि दर्द दर्द तो होना लाजमी है, हम देखते हैं हर एज ग्रुप में कहीं ना कहीं शिकायतें होती हैं, लेकिन एक कॉमन फैक्टर, एक कॉमन रीजन हम टटोलने की कोशिश करें तो ये दर्द क्यों होता है, इसके पीछे एक बेसिक रीजन क्या मानते हैं आप?
बैकग्राउंड में कुछ आवाज़ चल रहा है। देखिए, आज के समय में लोग इतने बिजी हो गए हैं, यंग जनरेशन बहुत ज़्यादा स्पोर्टिंग एक्टिविटी में है, अब अब बहुत ज़्यादा आप स्ट्रेस स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं, जिसकी वजह से पोस्चर्स आठ आठ नौ नौ घंटे लोग कंटिन्यूस सिटिंग का काम करते हैं।
ओबेसिटी एक दूसरा एक बड़ा प्रॉब्लम है। स्पाइन एक ऐसी चीज़ है जिसमें अपन पूरी बॉडी का वेट अपन उसके ऊपर लेते हैं,
हम्म।
तो सबसे ज़्यादा एक्टिव एज ग्रुप के लोगों को ये समस्या सबसे ज़्यादा होती है।
डॉक्टर प्रसाद, ये जिस एज ग्रुप की हम बात कर रहे थे, जैसा कि आपने भी जिक्र, जिक्र किया कि 25 से 45 साल की उम्र के लोग ज़्यादा ये शिकायत लेकर आते हैं, इसके पीछे क्या कारण आप मानते हैं कि क्या आज की युवा पीढ़ी, आज की जनरेशन एक्सरसाइज करने से, योगा करने से बचती है, ये ये भी एक कारण है?
जब ये बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वो अपनी एक्सर्शन में समय ज़्यादा बिताते हैं पर एक्सरसाइज उतना रूटीनली नहीं कर पाते। योगा, एक्सरसाइज, अपना वेट मैनेजमेंट और पोस्चरल केयर, ये एक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है अपनी लाइफस्टाइल का, जिसे ज़्यादातर लोग अवॉइड कर देते हैं, निगलेक्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें ये समस्याएं ज़्यादा से ज़्यादा होती जा रही हैं।
अच्छा डॉक्टर प्रसाद, जब कोई मरीज़ ये फैसला लेता है कि उसे स्पाइन सर्जरी करानी है, आ, कैसे ये पूरी सर्जरी होती है, इसका प्रोसीजर थोड़ा आप संक्षिप्त में बता पाएँ तो बेहतर होगा, और कितना वक्त लगता है अगर एक मरीज स्पाइन सर्जरी कराने की सोच रहा है तो उसे कितने दिनों तक आराम करना होगा ताकि वो बैक टू वर्क, वापस काम पे लौट सके?
देखिए, स्पाइन सर्जरी बहुत सारे डिफरेंट प्रॉब्लम्स के लिए की जाती है, पर मैं बात करूंगा स्लिप डिस्क और साइटिका, जो आज की तारीख में सबसे ज़्यादा एक कॉमन प्रॉब्लम है, जो यंग एज ग्रुप से लगाकर एल्डरली एज ग्रुप हर किसी पेशेंट को होते हैं। अगर हम बात करें स्लिप डिस्क की तो 90% वो मरीज हैं जिनको हम बिना ऑपरेशन के भी ठीक कर सकते हैं।
हम्म।
सिर्फ 10% वो मरीज होते हैं जिनको हमारी ओपीडी में हम मानते हैं जिसमें सपोज़ उनको यूरिन के कंट्रोल में कोई दिक्कत है या उनको पैर में कुछ कमजोरी आ चुकी है अथवा उनका दर्द 4-6 हफ्ते तक फिजियोथेरेपी, अल्टरनेट थेरेपी, मेडिकेशंस लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, तो उन केसेस में हम डेफिनेटली एमआरआई करवा के पेशेंट्स की एग्जैक्ट कंडीशन को प्रिसाइजली डायग्नोज करके हम ये कोशिश करते हैं कि हम उनके पेन मैनेजमेंट को इंटरवेंशनल पेन मैनेजमेंट के डिफरेंट इंजेक्शन टेक्निक से ठीक कर पाएँ। अगर वो उससे भी ठीक नहीं हो पाते तो फिर बात आती है कि हम किसी एंडोस्कोपिक अथवा माइक्रोस्कोपिक डिस्केक्टमी अथवा डीकम्प्रेसिव सर्जरी पे जाएं। आज की तारीख में ये जो स्पाइन सर्जरी है, क्यों अब हम उसको सेफ स्पाइन सर्जरी नाम दे रहे हैं? क्योंकि ज़्यादातर वो लोग हैं जिनको सिर्फ एक लेवल पे स्लिप डिस्क हुआ है या फिर लंबर कैनाल स्टेनोसिस एक लेवल पे है, जिनको प्रिसाइजली हम एंडोस्कोपिकली टारगेट करके उस नर्व रूट को डीकम्प्रेस करके पेशेंट को पेन रिलीफ दिलवा सकते हैं। ये जो एंडोस्कोपिक सर्जरी है वो आजकल लोकल एनेस्थीसिया में भी हो जाती है, जिससे इवन बच्चे से लगाकर बहुत ही एल्डरली पेशेंट्स हैं जो सर्जरी के लिए जनरल एनेस्थीसिया के लिए फिट नहीं है, वो लोग भी हम एंडोस्कोपिक स्पाइन सर्जरी जो लोकल एनेस्थीसिया में होती है उसके द्वारा हम उनको इस सर्जरी का फ़ायदा पहुंचा सकते हैं बिना किसी मेजर रिस्क फैक्टर को कंसिडर किए।
चलिए, यानी इसके अलग-अलग प्रोसीजर होती है, मरीज कैसा पहुंचा है, क्या शिकायत लेकर पहुंचा है और उसकी समस्या क्या है, उस बेसिस पे इसका ट्रीटमेंट होता है। डॉक्टर प्रसाद, ब्लॉक टर्म के बारे में हमने बहुत सुना है, ये ब्लॉक आखिर क्या होता है, इसके रीजन, इसके पीछे का रीजन क्या होता है?
ओके, जैसा मैंने बताया कि जो स्लिप डिस्क और साइटिका में अगर इनिशियली फिजियोथेरेपी अल्टरनेट थेरेपी काम नहीं कर पा रही है तो ब्लॉक एक ऐसी चीज़ है, कॉमनली इसको यूज टर्म यूज़ किया जाता है ब्लॉक, जिसे एक्चुअली टेक्निकल टर्म में इंटरवेंशनल पेन मैनेजमेंट कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
इस प्रक्रिया में हम स्पेसिफिक प्रिसाइज पॉइंट को लोकेट करते हैं एमआरआई पे, क्लिनिकली कोरिलेट करते हैं कि पेशेंट का पेन, कमर दर्द, साइटिका जैसा दर्द एग्जैक्टली कौन सी नस से आ रहा है, और हम उस निडल को एग्जैक्टली उस जगह टारगेट करते हैं जहां पे वो एमआरआई में कॉम्प्रेशन दिखा रहा है।
हम्म।
जैसे ही हम उस ब्लॉक को उस पर्टिकुलर लेवल पे इंजेक्ट करते हैं, जिस ब्लॉक के अंदर हम लोकल एनेस्थीसिया और स्टीरॉयड ये दोनों का कॉम्बिनेशन ऐड करते हैं, और लोकल एनेस्थीसिया हमको प्रिसाइजली डायग्नोसिस बता पाता है। पेशेंट को इंजेक्शन देते ही वो हमको टेबल पे बता देता है हाँ मेरा वो जो दर्द था वो बिल्कुल चला गया है।
अच्छा,
तो ये होता है डायग्नोस्टिक ब्लॉक। और उसी ब्लॉक के साथ दिए, दिए हुए स्टीरॉयड वो जो इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं वो थेरेपेटिक ब्लॉक का काम करता है, जिसमें actually it works as a वो ट्रीटमेंट का काम करता है।
चलिए, मैं समझता हूँ डॉक्टर प्रसाद, आपने बेसिक्स तो हमें और हमारे दर्शकों को बता दिए हैं, एक स्पाइन सर्जरी की बेसिक्स क्या होती है, कैसे इसका ट्रीटमेंट होता है, क्या रीज़न होता है, कैसा तरीका होता है। आपने वक्त दिया, हमसे बातचीत की और तमाम हमारे बेसिक सवालों के जवाब दिए, उसके लिए बहुत शुक्रिया आपका doctor Prasad।
Thank you, thank you, नमस्ते।
तो आज आयुष्मान की इस कड़ी में हमने शेल्बी हॉस्पिटल के डॉक्टर प्रसाद पाटगांवकर और डॉक्टर विनय तंतुवाय से स्लिप डिस्क और साइटिका के इलाज के बारे में जाना, विस्तृत में उन्होंने जानकारी दी। निश्चित रूप से आपको सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। यदि आप भी स्लिप डिस्क और साइटिका के इलाज के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो डॉक्टर से आप पर्सनली संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या के उपचार के निदान के साथ। नमस्कार।